दिहार राजजीला कैमूर परखंड भवुवा पंचाज सोनहन गववा गाप में 700 लोगों की बस्ती है वहाँ पर महादलीत एवमाती पीछड़ा जातियों के लोग हैं वहाँ के लोगों ने 500 मीटर दूरी से पूर्वे सेही पानी लाकर पीते हैं वहाँ पर एक गानी कल भी नहीं है और एक कुह भी नहीं है टंकी लगलबा पानी तेवन कोनही काड़ काड़ तेवन पांच किलो मीटर पर दिमी जाता लिया वता तब दिय ताटे समय आदिमी के बेजारी तब फेलाल पानी कितने दिनों से बंद है कि तने तो साल भर न हो, साल भर से तंकी बंध होने से क्या दिकत है? का दिकत बाठे? अदि में पानी बिना तडप तन की का दिकत है? आब लोग कहां से पानी पीती है? पांच किल्यो मेटर पर जाएला जा ता कपार पलाद के लिए ला जा नारा मेले उहां पानी पीने से क्या दिकत होता है? कोई बेजारी फैलल भाठे लादे गरवड़ी भाठे लादे गरवड़ी भाठे के गाह में कल नहीं है? नहीं एक भी कल नहीं है एक टंकी भी तो दू असों से जिगा हुआ है लोग नारा के पानी पीदने से बीमार पड़ जाते हैं मैं मेरा संदा चाहता है कि मेरे गाह में दो चारकॉल और जो टंकी भीड़ा हुआ है लग जाता कि ग्रामी लवासियों बीमारियों से और 500 मीटर दूरी से पानी लाने से मने बचे इस वीडियो को जो भाई बहन देख रहे हैं उनसे अपिल करती हूँ कि जीला कारेजपाल अप्पी एचडी का मोबाइल न मने नानवे तीहतर बासर संतानवे संतानवे पर काल करें और मेरी मदद करें माय मामता देवी राजपूर जीला काईमू राजबिहार इंडिया अनहर्ड के लिए